हेलो फ्रेंग्स चैनल लाइक पस्थर बना बिल्कुल न भूलेगा तो आज मैं आपको बहुत ही शॉर्ट में बहुत ही ईजी समझाने वाली हूं जिससे questions रेनिवे रिदेटल इजी ही शी जीस से आते हैं जो मैं आपको explain कर दूँँंगी आज जो है पैवलव후, पैवलव की ठिऊरी में बाताने वाली हूं बहुत iałemसी बिशॉीन ब इसको सब्सेंगे करने था, पैवलव ने दॉक के ओपर एक्स्पेरिमेंट कर आतां। अपसी मैं यहां ब्लव ने धाई नोग को रख आप एक्स्पेरिमेंट किया था कि उनको यह जाना था कि वो कितना saliva secret कर रहा है क्या है तो चलिए मैं बताती हूं एक meat का piece था तो उन्होंने जो पैवलफ थे उन्होंने meat का piece एक रखा और बिसिकली यहाँ पर एक चीज है बेल प्लस फूड इन्ही दोनों चीजों का कॉंबिनेशन है कि कैसे बेल बशती है और डॉग जो है यहाँ सेलाइवा सिक्रीट करता है और फूड उसको मिल जाता है तो पैवलब ने क्या करा यह जानने के लिए कि डॉग किस तरह से हरकत में आता है तो उन्होंने बेल बजाई और बेल बजाने के बाद डॉग को फूड दिया फूड पहले एक मीट का जो पीस था वो दिखाया जिससे कि वो फूड देखते ही डॉग ने एक सलाइवा सिक्री करा तो पहली अटेम्ट में पहली बार जब दिया तो उन्होंने देखा कि सलाइवा कितने अमांट में सलाइवा या मुझ की लार उसकी गिरी तो सबसे पहले उसके यह डिए सुने फिर दूसरी बार पैवलब ने फिर बेल बजाया और फिर फूड सामने रखा फिर उसको देखा को तो जितनी बार मतलब मुझे पूड मिलने वाला है तो जो कंडिशनिंग और जो उसको रिस्पॉंस आ रहा था यह नोटिस करने के लिए इसमें एक क्वेशन बहुत इंपोर्टन आता है कि पैवलफ की तीन रिस्पॉंस की जू डॉग से पैवलफ को तीन तो सबसे पहला response यह था जब unconditional सबसे पहली बार में जब डॉक को दिया तो डॉक को कुछ पता भी नहीं था कि उसको क्या मिलने वाला है क्या नहीं तो कैसे चीजें वह होती है before conditioning थी एक थी add time of conditioning कि थर्ड है after condition कि की बिफोर कंदीशनिंग में क्या था कि पहले food दिखाया आया फिर जो है survival secret हुआ तो बेल के वजह से नहीं next time बेल प्लस फूट था और डॉक सलिवेटेड तो क्या हुआ जब कंदीशनिंग के पहले तो डॉक को पता नहीं था दूसरी बार डॉक को पता चला after conditioning में उसका दूसरा response था इस तरह से पावलव ने इस चीज़ के उपर बात करी है